मलाकी भविश्वक्ता की पुस्तत अध्याय एक मलाकी अध्याय एक मलाकी के द्वारा इस्राइल के विशे में यहुआ का कहा हुआ भारी वचल यहुआ यह कहता है कि मैंने तुम से प्रेम किया है परन्तु तुम पूछते हो कि तुने किस बात में हमसे प्रेम किया है। यहवा की यहवानी है कि क्या एसाव याकुप का भाई न था। तो भी मैंने याकुप से प्रेम किया। परन्तु एसाव को अप्रिय जानकर उसके पहाड़ों को उजाड़ डाला और उसकी बपोती को जंगल के गिदड़ों का कर दिया। एदुम तो कहता है कि हमारा देश उजड़ गया है। परन्तु हम खंडरों को फिरकर बसाएंगे। जाती पड़ेगा और वे ऐसे लोग पहलाएंगे जिन पर यहोवा सदयव कुधित रहेगा। और तुम्हारी आखे देखेगी और तुम कहोगे कि यहोवा का प्रताथ इस्रायल के सीवान की परली और भी बढ़ता जाए। पुत्र पिता का और दास स्वामी का आदर करता है। यदि मैं जो पिता हूँ तो मेरा आदर मानना कहा। और यदि मैं स्वामी हूँ, तो मेरा भहे मानना कहाँ? सेनाव का यहोवा, तुम याजको से भी जो मेरे नाम का अपमान करते हो, यही बात पूछता है। कि तुम कहते हो कि यहोवा की मेज तुछे है। फिर जब तुम अंधे पशुको पली करने के लिए समीफ ले आते हो, तो क्या यह बुरा नहीं? और जब तुम लंग्डे वरोगी पशुको ले आते हो, तो क्या यह बुरा नहीं? अपने हाकिम के पास इसी भेट ले जाओ, तो क्या वहां तुमसे प्रसन्न होगा, वहां तुम पर अनुग्रह करेगा, सिनाओ के यहुआ का यही वचन है, और अब मैं तुमसे बिंति करता हूँ, कि परमिश्वर से प्राठ न करूँ, कि वहां हम लोग पर अनुग्रह करे, यहां तुम्हारे हाथ से हुआ है, क्या तु समझते हो, कि परमिश्वर तुम में से किसी का पक्ष लेगा, सिनाओ के यहुआ का यही वचन है, भला होता कि तुम में से कोई मंदिर के किवाडों को बन्न करता है, कि तुम मेरी वेदी पर व्यर्थ आग जलाने न पाते, सिन सिनाओ के यहुआ का यह वचन है, कि मैं तुम से कदापी प्रसन्न नहीं हूँ, और न तुम्हारे हाथ से भेट ग्रहन करूंगा, उदेयाचल से लेकर अस्ताचल तक अन्यजातियों में तुम्हेरा नाम महाल है, और हर कही धूप और शुद्ध भेट मेरे नाम पर चढ़ क्योंकि अन्यजातियों में मेरा नाम महाल है, सिनाओ के यहुआ का यही वचन है, परंतु तुम लोग उसको यहां कहकर अपवित्र ठेराते हो, कि यहुआ की मेज अशुद्ध है, और उस पर से जो भोजवस्तु निकलती है, वहां भी तुच्छ है, फिर तुम यहां भी क कि तुमने उस भोजवस्तु के प्रती लाक भव सिकूडी है, और अत्याचार से प्राप्ति किये हुए, और लंगडे और रोगी पशु भी भेट ले आते हो, फिर क्या मैं ऐसी भेट तुम्हारे हाथ से ग्रहन करू, यहुआ का यही वचन है, जिस छली के जुड़ में न पशु हो, परंतु वहां मन्नत मानकर पर्मिश्वर को बरजा हुआ, पशु चढ़ाएं, वहां शापी थे, मैं तो महाराजा हूँ, और मेरा नाम अन्ने जातियों में भायययोग्य है, सिनाओ के यहुआ का यही वचन है